हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बैंक अकाउंट में पैसे भेजना बताऊंगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग भी अपने फ़ोन से किसी के भी बैंक अकाउंट में पैसे भेजना चाहते हैं तो कैसे भेज सकते हैं दोस्तों, वो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों बैंक अकाउंट में पैसे भेजने के लिए सबसे पहले आप लोगों को अपने फ़ोन में कोई सा भी एक पेमेंट ऐप को ओपन कर लेना है। गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम आप लोग किसी का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं दोस्तों अभी गूगल पे का यूज़ करने वाला हूं, तो मैं यहाँ पे सिंपली से गूगल पे को ओपन कर लूँगा। ठीक है, गूगल पे ओपन करने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पे अपना सिंपली से पासवर्ड डाल के इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। स्कैन एनी क्यूआर कोड है, पे कॉन्टैक्ट है, पे फ़ोन नंबर है और यहाँ पे बैंक ट्रांसफ़र है। तो आपको सिंपली से बैंक ट्रांसफ़र पे क्लिक कर देना है। ठीक है, बैंक ट्रांसफ़र पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है एंटर रेसिपिएंट डिटेल्स। जी हाँ दोस्तों, यानी आप लोग जिसको भी पैसे भेजना चाहते हो उसका यहाँ पे डिटेल्स आप लोगों को फिल करना है। डिटेल्स में दोस्तों आपको बैंक अकाउंट नंबर देना है और बैंक अकाउंट नंबर को फिर से टाइप करना है यहाँ पे दोस्तों। फिर आपको आईएफएससी कोड देना है और फिर बैंक अकाउंट होल्डर्स नेम, यानी जिसको आप लोग पैसे भेजना चाहते हो दोस्तों उसका बैंक अकाउंट में क्या नाम से खुला हुआ है अकाउंट दोस्तों, उसको यहाँ पे आपको फिल करना है। तो चलिए मैं सारे डिटेल्स को एक एक करके फिल कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोस्तों, मैंने यहाँ पे सारा रेसिपिएंट का डिटेल्स फिल कर दिया दोस्तों, जिसे मैं यहाँ पे बैंक अकाउंट में पैसे भेजना चाहता हूँ। अब डिटेल्स फिल करने के बाद दोस्तों नीचे आप लोगों को यहाँ पे कंफर्म का बटन देखने को मिलेगा, तो आपको सिंपली से यहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे कितना रुपये पे करना है दोस्तों, कितना रुपये आप लोगों को उनके अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है, वो आप लोगों को अमाउंट यहाँ पे टाइप कर लेना है। तो मैं दोस्तों एग्जांपल के लिए एक रुपये अभी भेजना चाहता हूँ, तो यहाँ पे एक रुपये यहाँ पे लिख लेता हूँ दोस्तों। उसके बाद एरो का सिंबल देखने को मिलेगा ब्लू कलर से, तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे आप लोगों को पे रुपी वन का ऑप्शन देखने को मिलेगा और आपका जो भी बैंक अकाउंट होगा दोस्तों वो यहाँ पे शो हो रहा है। अब आपको पे पे सिंपली से क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आप लोगों को अपना यूपीआई पिन यहाँ पे आपको फिल करना है। तो चलिए यहाँ पे यूपीआई पिन को हम लोग फिल कर लेते हैं। यूपीआई पिन फिल करने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे टिक के ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे पेइंग लिखा हुआ आ रहा है और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं टिक लग चुका है, यानी हमारा जो पेमेंट है दोस्तों ये हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं पेड टू यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है, यानी हमारा जो पेमेंट था दोस्तों वो सक्सेसफुली हो चुका है। सक्सेसफुली आप लोगों का बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र हो चुका है। आपको यहाँ पे मैसेज भी आ जाएगा दोस्तों, your account is debited for rupees one. तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे आप लोग इजीली किसी के भी बैंक अकाउंट में पैसे इजीली ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो दोस्तों यही था आज का हमारा वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें इस तरह के हेल्पफुल वीडियोज़ के लिए।